कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे T20 World Cup 2022 के 33वें मैच के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये मैच इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच खेला जाएगा। तो यहाँ पे हम बात करेंगे इस मैच की एक बेस्ट फैंटेसी टीम के बारे में, कैसे आप इस मैच की एक बेस्ट फैंटेसी टीम बना सकते हैं जो कि आपको एक तरफा विन कराए। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप 3 मेंबर और 4 मेंबर लीग्स खेल रहे हैं तो कौन से ऐसे एक या दो ट्रम्प प्लेयर होने वाले हैं जिनको यूज करके आप 3 मेंबर 4 मेंबर लीग्स भी एक तरफा विन कर सकते हैं आज की तरह। क्योंकि दोस्तों आज के जो हमारे ट्रम्प प्लेयर से हमने एरन फिंच को यूज लिया टीम में, अपनी पैट कमिंस को लिया, मिचेल स्टार्क को लिया, इन्हीं प्लेयर्स को यूज करके हमने जो है 3 मेंबर 4 मेंबर लीग से एक तरफा विन कर ली। तो ऐसे कुछ ट्रम्प प्लेयर इस मैच में भी होने वाले जिनको कम लोग अपनी टीम में रख रहे हैं और हम उनको रख के 3 मेंबर 4 मेंबर लीग एक, ए, आसानी से विन कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, क्योंकि दोस्तों जो ट्रम्प प्लेयर हों उनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। कैसे रोटेट करना है, कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनको आपको हर एक कॉम्बिनेशन में रखना है, कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनको ड्रॉप करना है वो परफॉर्म नहीं करने वाले, लेकिन बहुत ज़्यादा लोगों ने अपनी टीम में रखा हुआ है। तो इन सारी चीज़ों पर इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि मैं ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बना के लाया हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये कॉम्बिनेशन जो मैं बना के लाता हूँ, भले ही ये कॉम्बिनेशन मतलब हर एक मैच में काम ना करें, लेकिन दोस्तों अगर इन कॉम्बिनेशंस को कोई 5000 मेंबर, 3000 मेंबर, 4000 मेंबर इस तरह से यूज़ करता है, बाकी क-, कैसे मेगा ग्रैंड लीग में यूज़ करना है ये भी मैं बता देता हूँ। तो टीमें रैंक करती हैं, जैसे उसमें हमने बनाया था जो, ए, ट्रेंट बोल्ट को कैप्टन, ग्लेन फिलिप्स को वाइस कैप्टन, उस दिन मैंने एक, एक यहाँ पे आपको कॉम्बिनेशन दिया था, तो उस कॉम्बिनेशन ने बहुत ज़्यादा रैंक किया। तो इसी तरह से हर एक मैच में कॉम्बिनेशन रैंक नहीं करता, लेकिन दोस्तों रैंक करते हैं, हो सकता है वही वीडियो आपने मिस कर दिया हो, तो आपको पूरी वीडियो ध्यान से एंड तक देखनी है। सबसे पहले हम चलेंगे दोनों टीमों की probably playing 11, expected batting order में देखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्लेयर एनालिसिस करेंगे। वीडियो के एंड में हम ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों टीम्स देखेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले इंग्लैंड की प्रोबेबली प्लेइंग 11 के बारे में। तो यहाँ से कंफर्म है लगभग एलेक्स हेल्स और जॉस बटलर ओपनिंग करने वाले हैं। 3 नंबर पे आपको डेविड मलान, 4 नंबर पे बायन स्टोक्स। मान लीजिए यहाँ पे अगर टीम चाहे तो हो सकता हो मान लीजिए फिल साल्ट को मौका दे दे, अगर मौका दे दे तो ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई कर लेना। Liam Livingstone, Harry Brook, Moeen Ali, Sam Curran, Chris Woakes और आदिल रशीद, मार्क वुड। अब दोस्तों ये अगर प्लेइंग 11 रहती है, जैसे Ben Stokes, Sam Curran, Chris Woakes, Adil Rashid, Mark Wood, अगर सेम प्लेइंग 11 रहती है, कोई एक्स्ट्रा बॉलर नहीं खेलता हैरी ब्रूक की जगह, तो बेन स्टोक्स अपने लगभग पूरे ओवर करते दिख सकते हैं। अगर कोई मोइन अली कोई ओवर नहीं करते हैं, अपने चारों ओवर करते दिख सकते हैं। अगर ये चारों ओवर कर रहे हैं तो ग्रैंड लीग में बहुत ही बेहतर कैप्टन के ऑप्शन है, ठीक है। अगर सेम प्लेइंग 11 रहती है, कोई एक्स्ट्रा बॉलर नहीं आता है, तो बेन स्टोक्स अपने पूरे ओवर करते दिख सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना, बाकी यही प्लेइंग 11 बैटिंग ऑर्डर हो सकता है।
आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहला ओवर लेके आ सकते हैं बैन स्टोक्स पावर प्ले में, ठीक है। क्रिस वोक्स भी आ सकते हैं। तो ये बॉलर्स आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते दिखेंगे। डेथ ओवर्स में कंफर्म है आपको सैम करन दो ओवर करते दिखेंगे लास्ट के पाँच ओवर्स में, उसमें मार्क वुड दिख सकते हैं, बेन स्टोक्स भी दिख सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट होती हैं ग्रैंड लीग की बेहतर टीम बना के लिए, क्योंकि सैम करन डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं, इसीलिए एक बार एक मैच में पाँच विकेट ले चुके हैं, एक में दो विकेट ले चुके हैं, ठीक है। तो डेथ बॉलर्स जो हैं वो अच्छे खासे विकेट लेके जाते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना है, इसीलिए मैं ये सारी चीज़ें बताता हूँ, तो इन पे आपको फोकस करना है थोड़ा सा। बाकी दोस्तों अब न्यूजीलैंड की बात करें तो Finn Allen, Devon Conway opening करते दिख सकते हैं। तीन नंबर पे Kane Williamson, Glenn Phillips, Daryl Mitchell, James Neesham, Mitchell Santner, Tim Southee, Lockie Ferguson, Ish Sodhi और ट्रेंट बोल्ट। ये प्लेइंग इलेवन हो सकती है एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर न्यूजीलैंड की तरफ से। अब यहाँ अगर कोई चेंज होता है, लास्ट मैच में एक चेंज किया था, एम चैपमैन की जगह मिचेल को खिलाया था, तो इसमें अगर कोई चेंज होता है, मान लीजिए फिन एलन अगर नहीं खेलते तो हो सकता है मार्टिन गप्टिल को टीम मौका दे, लेकिन उम्मीद है कि फिन एलन ही खेलेंगे। बाकी यहाँ से ग्रैंड लीग के लिए मैं बता दूँ लॉकी फर्गूसन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्यों है अभी बात करेंगे। तो ट्रेंट बोल्ट शुरुआत में टिम साउदी के साथ बॉलिंग करते दिखेंगे। अब पहला ओवर हो सकता हो टिम साउदी भी लेके आए, लेकिन कंफर्म है कि ट्रेंट बोल्ट ही लेके आएंगे। और यहाँ पे टिम साउदी, लॉकी फर्गूसन ये आपको डेथ ओवर्स में दिखेंगे, तो इस पर्पज से लॉकी फर्गूसन यहाँ पे ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो अब दोस्तों ये जो मैं नाम लिखा हूँ, इसमें जो कल का वीडियो था उसमें आप चेक कर सकते हैं, आरन फिंच का भी नाम यहाँ पे था, ठीक है, आरन फिंच का नाम यहाँ पे था, ठीक है, मिचेल स्टार्क का नाम यहाँ पे था, ग्लेन मैक्सवेल का नाम यहाँ था। तो जितने नाम थे सारे ने वर्क किए आज के मैच में, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ फिन एलन अच्छा कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं, क्योंकि दोस्तों इन पे फोकस कम है, hit and miss type player हैं, बहुत बार सौ कर जाएंगे, अस्सी कर जाएंगे, सत्तर कर जाएंगे, लेकिन दोस्तों बहुत बार जीरो पे भी आउट होते हैं, तो ठीक है। बाकी लॉकी फर्गूसन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ट्रेंट बोल्ट और टिम साउदी पे ज़्यादा फोकस है लोगों का, उनको ज़्यादा लोग ले रहे हैं, लॉकी फर्गूसन को ड्रॉप कर रहे हैं, लेकिन ये भी ऐसे प्लेयर हैं जो तीन विकेट, चार विकेट, पाँच विकेट निकाल सकते हैं। आदिल रशीद ने कुछ नहीं किया, लेकिन जिस तरह से आज ग्लेन मैक्सवेल ने इस पिच पे विकेट लिए तो हो सकता है आदिल रशीद भी तीन विकेट, दो विकेट, साथ ही साथ एडम जैम्पा ने भी विकेट लिए, तो आदिल रशीद भी अच्छा कर सकते हैं इसीलिए। बाकी ज़्यादा ध्यान है जॉस बटलर पर, एलेक्स हेल्स को कम लोग टीम में ले रहे हैं, तो एलेक्स हेल्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, हो सकता है जॉस बटलर से अच्छी बड़ी इनिंग खेल जाए। बेन स्टोक्स इसलिए इंपॉर्टेंट है, जैसा मैंने कहा सेम प्लेइंग इलेवन अगर होती है तो पूरे चार ओवर करेंगे, चार नंबर पे आते हैं तो बैटिंग आने का चांस ही है, अगर पचास प्लस दो विकेट कर दिए तो ये इनिंग इनकी बहुत बेहतर हो जाएगी, ये अच्छे पॉइंट हो जाएंगे, शायद ही कोई दूसरा प्लेयर दे पाए अगर इन्होंने 50 प्लस दो विकेट कर दिए। तो बेन स्टोक्स यहाँ पे सबसे बेहतर, तो कम से कम दो टीमों में ट्राई कर लेना अगर छः बना रहे हैं, ठीक है, ग्रैंड लीग में कैप्टन बेन स्टोक्स को। अब दोस्तों चलते हैं प्लेयर एनालिसिस करेंगे। उससे पहले दोस्तों अभी तक आपने अगर Fan2play ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड क्यों करना है? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कंपटीशन कम है और यहाँ पे लीडर बोर्ड लीडर बोर्ड चल रहा है T20 World Cup, इसमें अगर पार्टिसिपेट करते हैं तो फर्स्ट प्राइज आप जो है क्विड कार जीत सकते हैं, ठीक है।
बाकी यहाँ पे फर्स्ट डिपॉजिट पे आपको ऑफर मिलता है, ये लोएस्ट एंट्री फीस है, मतलब अदर ऐप से कम एंट्री फीस में आपको कॉन्टेस्ट मिलेंगे। यहाँ पे एक फीचर है जिसमें आप दो प्लेयर, तीन प्लेयर, चार प्लेयर की टीम बना सकते हैं अगर आपके पास एक्सपीरियंस अच्छा है, क्योंकि यहाँ से मैं अच्छा खासा विन कर रहा हूँ, ठीक है। ये टीम मैं आपको प्रोवाइड भी कर सकता हूँ टेलीग्राम पे, ठीक है। बाकी यहाँ पे गिव बेस भी चलते रहे। तो दोस्तों जिसने भी डाउनलोड नहीं किया है, कंपटीशन कम है, चांस बढ़िया है, सभी लोग जाओ डाउनलोड कर लो। सबसे अच्छी बात है यहाँ पे दोस्तों जो ग्रैंड लीग चलती है, यहाँ पे आप पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख तो नहीं विन कर पाएंगे, लेकिन जो पचास हज़ार, तीस हज़ार, बीस हज़ार फर्स्ट प्राइज़ रहता है यहाँ पे, ठीक है, तो वो यहाँ पे आप आसानी से विन कर सकते हैं। अगर आप तीन जीएल टीम के साथ जा रहे हैं, अच्छी टीम्स बना रहे हैं, बाकी अगर हमारी टीम से आइडिया भी ले रहे हैं तो भी आप विन कर सकते हैं। यहाँ पे चांसेस ज़्यादा हैं, हर एक मैच में नहीं लेकिन तीसरे चौथे मैच में विन कर सकते हैं इस वाले कॉन्टेस्ट में। वो बेहतर कॉन्टेस्ट है, आप लोग जाइए, सभी लोग Fan2play ऐप को डाउनलोड करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप इस कॉन्टेस्ट को खेल सकते हैं। बाकी आप हेड टू हेड तीन मेंबर चार मेंबर में आपको अच्छे कॉन्टेस्ट मिल जाएंगे। तो सभी लोग जाइए, डिपॉजिट करके आज से ही खेलना स्टार्ट कर दिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे प्लेयर एनालिसिस के बारे में। तो सबसे पहले मैंने पिच के बारे में थोड़ा सा वहाँ पे बता दिया था, क्योंकि दोस्तों ये पिच जो है यहाँ पे वैसे ऑस्ट्रेलिया में सारे पिच पे पेसर्स को हेल्प मिलती है। देखिए मिचेल स्टार्क ने यहाँ पे विकेट लिए, ठीक है, यहाँ पे एडम जैम्पा ने विकेट लिए, यहाँ पे दोस्तों ए, विकेट लिए ग्लेन मैक्सवेल ने। तो स्पिनर्स भी विकेट लेते हैं पेसर्स के साथ, ये चीज़ दिमाग में रखनी है, इसी हिसाब से टीम बनानी है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले ये Jos Buttler, wicket keeping section में जॉस बटलर हमको दिखते हैं। सिलेक्शन यहाँ से देख सकते हैं अट्ठावन अठहत्तर परसेंट है, तो ड्रॉप करना रिस्क हो सकता है। बड़े प्लेयर हैं, अच्छे प्लेयर हैं, हर एक मैच में लगभग कंसिस्टेंसी से स्कोर करते हैं, लेकिन इस T20 World Cup की अगर बात करें तो एक मैच में डेवन कॉनवे ने अच्छी बड़ी इनिंग खेली है। बाकी दोस्तों ओपनर्स अच्छा नहीं कर पा रहे हैं जब से सुपर ट्वेल्व स्टार्ट हुआ है। आज एरन फिंच ने अच्छी इनिंग खेली, बाकी जो है रोहित शर्मा ने एक मैच में पचास किए, बाकी ओपनर्स अच्छा नहीं कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों जॉस बटलर अच्छे प्लेयर हैं, डेवन कॉनवे अच्छे प्लेयर हैं, इनको ड्रॉप करना बहुत बड़ा रिस्क हो सकता है, ठीक है, बहुत बड़ा रिस्क हो सकता है। तो दोनों प्लेयर्स को मैं लेके चल रहा हूँ। बाकी मैं एक रिस्क ले रहा हूँ, फिन एलन को ड्रॉप कर रहा हूँ अपनी टीम में। फिन एलन एक ऐसे प्लेयर हैं जैसे मैंने कहा जीरो भी कर सकते हैं, सत्तर अस्सी भी कर सकते हैं। पावर प्ले को बहुत बड़ा कर दिया, मान लीजिए इन्होंने पावर प्ले में ही तीस पैंतीस बना दिए तो आगे स्कोर को बड़ा करके सत्तर अस्सी कर सकते हैं। तो फिन एलन ग्रैंड लीग में कैप्टन के बेहतर ऑप्शन है। वही काम करते हैं, सेम काम करते हैं फिल साल्ट जो फिन एलन करते हैं, आपने देखा होगा एक मैच में अगर फिल साल्ट खेल जाते हैं मान लीजिए, ठीक है, तो वही काम वे करते हैं। तो इनको भी ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई करना, इनको भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना अगर खेलते हैं तो। बाकी जॉस बटलर, डेवन कॉनवे दोनों को मैं लेकर चल रहा हूँ। यहाँ पे आपको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना। बैटिंग सेक्शन आता है तो एलेक्स हेल्स को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, थोड़ा सा ये रिस्क होगा लेकिन दोस्तों मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ क्योंकि डेविड मलान थोड़े से कंसिस्टेंट हैं।
ये तीस पैंतीस लगभग बना ही देंगे और एलेक्स हेल्स का अगर सत्तर अस्सी भी कर सकते हैं, बाकी जीरो पे भी जा सकते हैं। तो थोड़ा मैं कंसिस्टेंट प्लेयर, बाकी यहाँ पे एक सिलेक्शन को देखेंगे तो इनको लेना इनकी जगह पे डेविड मलान की ले जगह पे एलेक्स हेल्स को लेना थोड़ा रिस्क हो सकता है। बाकी हम डेविड मलान, कैन विलियमसन, इन दो प्लेयर्स को लेके चल रहा हूँ। आगे दोस्तों मार्टिन गप्टिल खेल नहीं रहे, मोइन अली जीएल के लिए बेहतरीन ऑप्शन है। वही काम मैं बता दूँ यहाँ पे एलेक्स हेल्स के साथ भी आप करना, क्योंकि ज़्यादा लोगों का फोकस कहाँ है, जॉस बटलर पे। आप क्या करेंगे, एलेक्स हेल्स को ट्राई करेंगे, तो ये चीज़ एक बेहतर बन सकती है। जैसे मैंने कल के मैच में आपको बोला था कि ज़्यादा लोगों का फोकस कहाँ है, डेविड वार्नर पे, अभी भी फ्लॉप हो रहे हैं। आयरन फिंच को लोग ड्रॉप करेंगे तो आप आयरन फिंच को ट्राई करना, क्योंकि आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं, रिस्क, रिस्क ले रहे हैं, तो यहीं वहीं पे आपका बढ़िया बन जाता है, ठीक है। ज़्यादा अब दोस्तों यहाँ पे हमने कैल विलियमसन, डेविड मलान को ले लिया। दूसरी बात यहाँ पे हमने ग्लैन फिलिप्स को ले लिया। अब ग्लैन फिलिप्स को आप ड्रॉप करके ग्रैंड लीग में आप दूसरे प्लेयर को ले सकते हैं, क्योंकि ग्लैन फिलिप्स ने एक सौ चार किए लास्ट मैच में, ज़्यादा लोगों का फोकस ग्लैन फिलिप्स पे है, तो ग्लैन फिलिप्स को आप ड्रॉप करके ग्रैंड लीग में दूसरे प्लेयर को ट्राई कर सकते हैं। जैसे दोस्तों वो प्लेयर एलेक्स हेल्स हो सकते हैं, ठीक है, दूसरे प्लेयर हो सकते हैं, तो मोइन अली को ट्राई कर सकते हैं। बाकी मैं जो स्मॉल लीग में ये जो सेफ टीम है इसमें मैं तीन प्लेयर्स को इनको लेके चल रहा हूँ, Kane Williamson, David Malan, Glenn Phillips, Alex Hales अच्छे ऑप्शन रहेंगे। बेन स्टोक्स यार सबसे बेहतर ऑप्शन होंगे। सिलेक्शन देखते हैं, जिस तरीके के प्लेयर हैं उस तरीके का सिलेक्शन है। चार नंबर पे आ रहे हैं, पचास कर दिए प्लस दो विकेट ले लिए, चार के चार ओवर किए, तो ये ग्रैंड लीग के सबसे बेहतर ऑप्शन है। मैं क्या करूँगा, मैं रिस्क लेके, मैं बता रहा हूँ, मैं रिस्क लेके मैं तीन चार मेंबर में बेन स्टोक्स को कैप्टन ट्राई कर सकता हूँ। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं रिस्क लेके तीन चार मेंबर में बेन स्टोक्स को कैप्टन ट्राई कर सकता हूँ, ठीक है। आप लोग भी अगर रिस्क ले रहे हैं तो ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो Glenn Maxwell, Ben Stokes confirm, Sam Curran, Sam Curran भी चार ओवर कर रहे हैं और सैम करन ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं लास्ट में, एक मैच में पाँच विकेट लिए, एक में दो विकेट लिए, तो इनको ज़्यादा लोगों ने कैप्टन ट्राई किया, लेकिन इनकी बैटिंग उतनी जल्दी नहीं आती। बेन स्टोक्स बैटिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं, बाकी बैटिंग से अभी तक बहुत अच्छा नहीं किया। बात आती है लियाम लिविंगस्टन की, इतने ज़्यादा सिलेक्शन है फिर भी मैंने ड्रॉप किया, हाई रिस्क, बड़ा रिस्क हो सकता है, लेकिन दोस्तों इनका कोई पता नहीं ओवर्स करेंगे या नहीं करेंगे, कभी-कभी ओवर्स कर जाते हैं, कभी नहीं करते हैं, लेकिन बेन स्टोक्स कंफर्म है, अगर सेम प्लेइंग इलेवन रही तो ओवर्स करेंगे। फिर मैं ये बात मैं टेलीग्राम पे आपको बता दूंगा ओवर्स करेंगे या नहीं करेंगे। तो लियाम लिविंगस्टन का कंफर्म नहीं, बाकी बैटिंग ऑर्डर भी नीचे है, तो इनसे अच्छे थोड़े बेन स्टोक्स हो सकते हैं। उसके बाद मिचेल सेंटनर का ये तो हाँ मिचेल सेंटनर की बात करें तो इनका भी कंफर्म है कि ओवर्स करेंगे, बैटिंग इनकी आती या नहीं आती इसका नहीं पता, लेकिन ओवर्स करेंगे, इसीलिए लियाम लिविंगस्टन से अच्छे बेन स्टोक्स और मिचेल सेंटनर है मेरे हिसाब से। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने ओपिनियन में जो अपनी टीम में इन तीन प्लेयर्स को ले रहा हूँ, ठीक है, ये बेन स्टोक्स, सैम करन और ये मिचेल सेंटनर। बाकी आप लियाम लिविंगस्टन के साथ जा सकते हैं, मैं थोड़ा किस लिए नहीं ले रहा हूँ बता चुका हूँ। जेम्स नीशम, लियाम लिविंगस्टन को जीएल में ट्राई करना। आगे चलते हैं दोस्तों, बॉलिंग सेक्शन की बात करते हैं। तो बॉलिंग सेक्शन बहुत ही सेफ ऑप्शन है हमारे पास, क्योंकि ट्रेंट बोल्ट बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना, लास्ट मैच में चार विकेट है।
अच्छे प्लेयर हैं, हर सब जानते हैं, विकेट्स लेते दिखते हैं। मार्क वुड हर एक मैच में विकेट ले रहे हैं लगातार, कंसिस्टेंसी है, ठीक है। तो ट्रेंट बोल्ट, ये मार्क वुड तो कंफर्म होंगे। लॉकी फर्गूसन ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर बनाना, क्योंकि ज़्यादा लोगों का फोकस ट्रेंट बोल्ट पे, टीम सऊदी पे है, लेकिन कम लोग ट्राई कर रहे हैं। यहाँ पे सिलेक्शन देखेंगे जिस तरह के प्लेयर हैं उस तरह से बहुत कम सिलेक्शन है, तो ग्रैंड लीग के कैप्टन के बेहतर ऑप्शन है। आपका एकदम कंपटीशन जो है लाखों से हज़ारों में आ जाएगा अगर लॉकी फर्गूसन परफॉर्म करते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखना। बाकी आदिल रशीद के साथ भी वही है, जिस तरह से मैंने कहा स्पिनर्स विकेट्स ले सकते हैं, ऐसा नहीं। और ये आदिल रशीद जैसे स्पिनर्स क्वालिटी स्पिनर है, हर जगह विकेट लेते दिखते हैं। बाकी इस ये, ये टूर्नामेंट ये T twenty World Cup अभी बहुत अच्छा नहीं रहा, तो यहाँ पे आदिल रशीद इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना, मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। बाकी टीम सऊदी हमारी टीम में क्रिस वोक्स अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं जीएल में कैप्टन के, क्रिस वोक्स अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। अभी मैंने कॉम्बिनेशन बनाया, उनमें कैसे मैंने क्रिस वोक्स को ट्राई किया ये भी दिखाया। ईशोरी भी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। तो इन कुछ प्लेयर्स को जिनको मैंने कहा इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। स्मॉल लीग में जो हमने टीम बनाई है उसका टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं, कैसी हमारी टीम बन रही है, क्या कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग के हो सकते हैं, क्या चेंजेस हम कर सकते हैं तब हमारी टीम और भी बेहतर हो सकती है, क्या प्लेइंग लेवल है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैं बता देता हूँ, ठीक है। अब प्रीव्यू देख लेते हैं यहाँ पे दोस्तों। बात करें प्रीव्यू की तो आप देख सकते हैं जैसा मैंने कहा कहा है Sam Curran captain, Jos Buttler vice captain, तो ये क्या है, सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन है। अब आप क्या कर सकते हैं, Sam Curran captain, Ben Stokes vice captain, थोड़ा रिस्की, थोड़ा रिस्की, आप तीन मेंबर चार मेंबर है। अगर थोड़ा ज़्यादा रिस्क ले रहे हैं तो Ben Stokes captain, vice captain Sam Curran या जॉस बटलर, ये काम आप कर सकते हैं, ये और भी बेहतर हो सकता है। तो इस तरह से आप कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। ये मेरा एक स्मॉल लीग का सेफ कॉम्बिनेशन है, बेहतर हो सकता है। बाकी जो ग्रैंड लीग के हर एक मैच में रैंक नहीं कर पा रहे हैं, ग्रैंड लीग के जो कॉम्बिनेशन है वो हर एक मैच में रैंक नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन दोस्तों लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो चीज़ हमने ट्राई की है ये अब दोस्तों ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस देख लेते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहला कॉम्बिनेशन बनाया है उसमें हमने क्या किया है देख सकते हैं, यहाँ पे बेन स्टोक्स को कैप्टन किया है, वह वाइस कैप्टन हमने मार्क वुड को किया हुआ है, ठीक है। और बेन स्टोक्स ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं किस तरीके से मैं बोल चुका हूँ, क्योंकि ये पूरे चार ओवर कर जाते हैं, साथ ही साथ एक दो विकेट्स अगर मिल जाते हैं तो अच्छा कर सकते हैं। यहाँ पे वाइस कैप्टन मार्क वुड जो कि लगातार तीन विकेट दो विकेट बंडल्स में विकेट ले रहे हैं, तो ये ऑप्शन हो जाए। कम सिलेक्शन वाले फिन एलन हमारे पास हैं, क्रिस वोक्स हैं, ठीक है, एलेक्स हेल्स हैं, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो हमारे पास कम सिलेक्शन वाले हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमने क्या किया है, ट्रेंट बोल्ट को हमने कैप्टन बना दिया है, देख सकते हैं ट्रेंट बोल्ट को captain, vice captain Chris Woakes को, क्रिस वोक्स को ट्राई किया है। अब दोस्तों हमने जो क्या किया है, यहाँ पे हो सकता है क्रिस वोक्स अच्छे खासे विकेट लेते दिखें और इधर से ट्रेंट बोल्ट, ठीक है, तो एक कॉम्बिनेशन बेहतर हो सकता है, इसीलिए मैंने जॉस बटलर को यहाँ पे ड्रॉप किया, फिन एलन को ड्रॉप किया है, तो एक इस तरह का कॉम्बिनेशन अच्छा हो सकता है, बेहतर हो सकता है। नेक्स्ट कॉम्बिनेशन देख लेते हैं, जो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन हमने बनाया हुआ है उसमें डेवन कॉनवे वाइस कैप्टन है, लियाम लिविंगस्टन कैप्टन है, दोस्तों यहाँ पे लियाम लिविंगस्टन कैप्टन और Devon Conway vice captain. Liam Livingstone किस तरह से पॉइंट दे सकते हैं, जैसे मान लीजिए पूरे चार ओवर करके साथ ही साथ इन्होंने बैटिंग से भी पॉइंट दे दिया डेवन कॉनवे वाइस कैप्टन, तो ये कॉम्बिनेशन बेहतर हो सकता है। तो ये जो मैंने तीन ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशंस बनाए हुए हैं, ऐसा नहीं करना, आपको क्या करना है, कॉपी पेस्ट करके इन्हीं कॉम्बिनेशंस के साथ चले जाना है। आपको एक दो चेंजेस कर लेना। बाकी मैं जो छः जीएल के कॉम्बिनेशंस बनाऊंगा उसमें से दो या तीन कॉम्बिनेशंस मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सभी लोग जाओ फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ। बाकी दोस्तों मैंने बात की थी, अगर दोस्तों अभी तक आपने Fan2play को डाउनलोड नहीं किया तो मैं याद दिला दूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में, सभी लोग जाओ। किस तरह से खेलना है, यहाँ पे आप जीएल भी खेल सकते हैं, हेड टू हेड, तीन मेंबर चार मेंबर, हर एक चीज़ खेल सकते हैं। तो सभी लोग जाके Fan2play को डाउनलोड कर लेना। बाकी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि हर एक मैच की वीडियो आपको इसी तरह डेमो टीमों के साथ मिलने वाली है। Thank you.